परंतु अचारे, हम धन से तो आपकी कोई साहेता नहीं कर सेखें, क्योंकि हमारे धन पर तो आप सिकंदर का नियंत रण हैं। वैसी स्थिती में आपको अपना ही धन चुराना पड़ेगा मारज। नेती शास्त्र के नियम के अनुसार, पाप केवल एक ही होता है। चोरी जब आप किसी की हत्या करते हैं, तब आप उससे उसका जीवन चुराते हैं। जब आप मिध्या कहते हैं, तब दूसरे के सत्ते बोलने के मौलिक अधिकारों को आप उससे चुरा रहे होते हैं। जब आप किसी से विश्वास घात करते हैं, तब आप उससे नयायचित अधिकारों को उससे चुरा रहे होते हैं। किन्तो जिन्नोंने बलपूरवक अपना अधिकार जमा लिया हो, ऐसों से अपना ही धन चुराने में कैसा पाँ। विशेशकर तब जब वो अपनी ही मातर भूमी के लिए प्रयोग में लाया जा रहा हूँ, हो ही नहीं सकती ऐसी चुरी पाँ। मनुष्य जब पुद्धी से तनाव में होता है, चिंता करस्थ होता है, तब उसका चित भी संशे में होता है। ऐसे समय में उसके मस्च को उसकी पुद्धी से खेला जा सकता है। अपने विचार उस पर रोपे जा सकता है। मैंने सदा कहा है, वर्ष भर में फल चाहिए, तो लोगों को शिक्षित करूँ। चंदरगुत, हमें ना तो अपने बीते समय को लेकर अनावश्यक रूप से कोड़ना चाहिए, और ना ही अपने भविश्यक को लेकर अनावश्यक रूप से उसको कोड़ना चाहिए। वर्तमान, वर्तमान सत्य है, उसे पर पूरा ध्यान के इंद्रित होना चाहिए। किन्तो कैसे, बीते समय से शक्ती बटोरों और सजक होकर गड़ों अपना परतमान, विश्यक अपने आप सबर जाएगा। किन्तो को आप से एजय को इंद्रित है विश्यक अपन आप, किन्तो कि सीए इंद्रित है, इंद्रित है, आप इंद्रित है विच्जक रूरा से बागएगा।